प्यारे बच्चो, क्लास 6 की सायंस की क्लास में आप सभी का एक बार फिर से सवागा थे बच्चो और हम पढ़ रहे थे चैप्टर नमबर 12, गती बच्चो, ये चैप्टर हम लोगों ने पिष्छी वीडियो क्लास में स्टाट कर दिया था और हम लोगोंने जाना था कि कोई वस्तु विराम की अवस्ता में कब कही जाएगी और गती की अवस्ता में कब कही जाएगी इसके बारे में भी बच्चो हम इसके पहले की वीदियो क्लास में पढ़ चुक है अगर आपने नहीं देखा हैं तो चेनल की प्लेट में जाकर बच्चो आप देख सकते हैं वहां पर आपको पहले का वो हो जाएगा आज हमें स्टार्ट करना है बच्चों, दूरी और विस्थापन, तो यहां हम जानेंगे कि दूरी क्या है और विस्थापन किसे कहा जाएगा, तो यहां पर देखिए बच्चों, कहा गया है कि जो आपकी कच्छा है, जो classroom है, उसमें दिवाल, जो है, उसके सहारे चलते हुए एक कोने से दूसरे कोने जाईए और दूसरे कोने से तीसरे कोने तक पहुंचिए ठीक है अब जैसे कि यह चितर दिख रहा होगा तो यानि माली जी हम यहां पर एक कोने पर हैं यहां से हम दूसरे कोने पर गए दूसरे से तीसरे कोने पर गए ठीक है तो अब इसके बाद जो सा वाला तीसरा कोना है इस से हम सीधे जो है वो अब यहां से यहां भी आ सकते हैं यहां से यहां तारीके भी जा सकते हैं तो अब यहां पर देखिए बच्चो अगर एक तरह से कहा जाए आ से सा तक पहुंचने के दो रास्ते हो गए हमारे पास में एक बार आ से बा में गए बाद से सामे गए और एक बाद से सीधे हम सामे गए ठीक है तो यहां पर आपको कुछ हंतर समझ में आ रहा है तो बच्चों यहां पर आप देखिए यहां से सावाले इस रास्ते से में जाने में जादा दूरी तै करनी पड़ेगी लंबी दूरी होगी और अगर यहां पर ज पूरी कहलाएगी लेकिन तनी विस्थापन कहा? वीक्त कि पहुंचा तो जो रह तक इस न्यूंतम लब्वा है न्यूंतम दूरी और जो रह तक तक मोईब कि rozm स्कूनी बॉस्थापन की जो है ठीक है अगर माल लीजे बच्चों कोई व्यक्ती जो है वो वर्ताकार मार्ग पर चल रहा है ठीक है अब आधे यहां पर देखिए आधे वर्त का रास्ता तै करता है तो उसके दोरा चली गई जो दूरी होगी A से B जाता है B से C जाता है तो दूरी क्या होगी A से B, B से C इस तरीके से इसकी दूरी होगी लेकिन उसका विस्थापन क्या होगा A, D, C जो सौटकट वाला है जो यूंतम दूरी है वो क्या कहलाएगी उसकी विस्थापन कहलाएगी ठीक है तो यहां से आपको समझ में आ गया विस्थापन क्या होगा अब एक बात और देहां दीजे बत्पुने पी पर आ जाता है तो तब क्या होगा तब बच्चे उसके दौरा चली गई दूरी तो यहां से लेकर यहां तक की दूरी पी से क्यू की क्यू से आर की आर से यस की और यस से पी के बीच की दूरी जो है उसकी क्या होगी उसकी जो है वो दूरी होगी इस सब का जो तो वहीं कंः है ना तो विस्थापन की अगर बात कहा जाए तो विस्थापन क्या होगा यहाँ पर सुन्ने होंजो है कि आपanners तो विस्थापन सी यहां है तो कि यहां से निकले ते वहं पहुंच ग Mario यहां पर कुछ विशेश बाते हैं वह समझे ये दूरी का मान हमेजा पच्छों विस्थापन के ब्राबर यह उसे अधिक ही और फाथ가 दूरी जो है वो विस्थापन के बराबर हो सकती है और उससे अधिक हो सकती है ठीक है उससे कम कभी नहीं होगी यदि दूरी सुननी है तो विस्थापन निश्चित रूप से सुननी ही होगा परंतो यदि विस्थापन सुननी है तो निश्चित रूप से यह नहीं है कि दूरी सुनन दूरी में केवल परिमार होता है परन्तु दिषा नहीं होती है परंत विस्थापन में परिमार और दिषा दोनों ही होती है ये विश्ण इस बात है बचो कि दूरी में किवल परिमाण होता है, किंतु दिशा नहीं होती है लेकिन विस्थापन उसमें परिमाण और दिशा दोनों होती है तो इस प्रकार से आपको दूरी और विस्थापन में अन्तर समझ में आ गया होगा अब हम चर्शा करते हैं बचो चाल और वेग की तो चाल और वेग जो है ऐसे तो देखने में लग रहा है कि हाँ एक ही ही होंगे चाल और वेग कितनी वेग से चल ला है कितनी उसकी चाल है तो बच्चों यादि एक वाहन जो है वो निश्ची समय में अधिक दूरी अथवा विस्थापन तै करें और दूसरा वाहन जो है उतने ही समय में कम दूरी अथवा विस्थापन तै करें तो पहले वाहन की गति तीवर और दूसरे वाहन की गति क्या होती है वो मन्द होती है जो जादा अधिक समय में अधिक दूरी कर रहा है अगर दूसरा बहान ना तो दूसरे बहान की गति कैसी है इसी प्रकार पाचों आपने सड़क पर कुछ वाहनों को तेज गति से और कुछ बहानों को मंद्य धीमी गति से चलते हुए देखा होगा तो cycle की ढुबहें होती है खार देखा सिरा हो самого tad choices hungry साइकल निहיץा है और ति होपलोगा है ठीक है अगर पर्टिकुलर समय दिया जाएगी इतने समय में दोनों की दूरी बताईए तो जो कार है वो ज्यादा दूरी तेह कर लेगी और साइकल वाला कम दूरी कर तेह कर पाएगा तो तो बचो किसी वस्तु के द्वारा एक आंक समय में चली गई दूरी उस वस्तु की चाल कहलाती है और चाल का बचो यसाई पद्धती में मात्रक क्या होता है मीटर पर सेकंड होता है मीटर पर सेकंड इसका मात्रक होता है और किसी वहान या वस्तु की चाल जो है वो उसके लि तेय करने में लगा समय वस्तु की द्वारा तै की गये दोरी बटे रीक है चाल बराबर दूरी बटे रिए समय ज्ञें जंकिन एकांक नई में तorage किसी वस्तु के दोरा तो वेक क्या है बच्चो किसी वस्थू की दौरा एकांक समय में तै कि निये गया विस्थापन और वेग का बच्चो मपाय यहमात्रक ऊहां ओतार मीतर पर सेकंड्ड होता है ना इसरी मात्रक शाल का कर्या होता है तो लेकिन वेक का फार्मूला क्या होता है विस्थापन बटे समय ठीक है चाल बराबर दूरी बटे समय और वेक बराबर विस्थापन बटे समय ठीक है अंतर समझ में आ रहा है बचो अब यहां एक इसकर्ज निकल के आ रहा है बचो कि चाल का मान होगा वो हमेशा वेक के बर ज्यादा लगत चाल होगी चाल सुन्य तो इस तरीके से हम ने दूरी और विष्मापन को समझा उसी तरीके से चाल कào वेगें तो वहनों के गति वेगी डिखाई गई उससस होती है नख़ और ऐसक चार बराबर क्या होता यह कोल चली गई दूरी और कोल उसमें दूरी को यह को करने कि लागा हो जाएगा केवले अगर वैग की बात कहा जाएगा जैसे ने नहीं होती है उससे तरह के से यह जो है लिए परिमाण और दिसा दोनों होते हैं तो बचो आपने मोटर साइकल और कार में एक मीटर लगा हुआ तो उसके कोणी कि चाल सीधे ही प्राप्त हो जाती है इसमें करने मीटर भी लगा होता जो कि बाहन के द्वारा तैकी गई दूरी को नापता है और इसे क्या बोलते हैं पथगामी या ओडो मीटर बोलते हैं ठीक है तो यह कुछ बाते थी जो जानना जरूरी थी तो बच्चो आज की वीडिय ने किया तो सब्सक्राइब कीजिए बच्चो साथ ही बेल आइकन भी प्रिस कीजिएगा घंटी दबा दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नौटिफिकेशन मिलता रहा है बच्चो यह वीडियो क्लास जो है एकदम फ्री है तो आप भी इसका लाब लिजिए दूस